हाय गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको ब्लाउज पीस जो हमारे पास पड़े होते हैं साड़ी में से निकले हुए, तो उनके चार अमेजिंग आइडियाज़ बताने वाली हूँ। गाइस, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, एक इस तरीके का ब्लाउज का पीस है और एक इसके लिए मैंने एक मीटर अस्तर ले लिया है जो कि हमें लाइनिंग के लिए चाहिए। अब ब्लाउज का जो पीस उसको डबल फोल्ड कर लेंगे और इधर से सीधा कर लेंगे मार्किंग करके। फिर यहाँ से हम चौड़ाई रखेंगे साढ़े सोलह इंच की, नीचे तक मार्किंग कर लेंगे, इसको सीधी मार्किंग करेंगे। फिर लंबाई में हम इसको लेंगे साढ़े बारह इंच, साढ़े बारह इंच पे इस तरीके से मार्किंग करके लाइन को सीधा कर लेंगे। जहाँ पे मार्किंग की है वहाँ से अब, अब इसकी कटिंग कर लेंगे। सेम तरीके से अस्तर को भी कट कर लेंगे डबल फोल्ड में। उसके बाद हमें तनी के लिए कपड़ा कट कर लेना है साढ़ा साढ़े सोलह इंच लंबाई से और साढ़े तीन इंच चौड़ाई से। और अस्तर भी कट करेंगे, तनी के अंदर डालेंगे जो सेम साइज से, तो ये साइड में रख देते हैं। अब देखिए पेस्टिंग पेपर चिपका लेंगे इसके ऊपर प्रेस से, क्योंकि जो हमारा साड़ी का कपड़ा है वो थोड़ा सा पतला है। वैसे तो ये साटन का कपड़ा है लेकिन पतला है, तो इसलिए इसके ऊपर इस तरीके से देखिए आयरन से चिपका कर इनको रेडी कर लेंगे दोनों पीस को। अब देखिए यहाँ कॉर्नर के ऊपर हमको मार्किंग करनी है दो इंच पर, और इधर की साइड से देखिए इस तरीके से दो इंच पर ही इधर की साइड से मार्किंग करनी है ये वाली। और दोनों पीस हैं ये, तो इस तरीके से कटिंग कर देंगे दो बाई दो इंच से, नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ तो इसमें बॉर्डर है। अब देखिए अस्तर में से भी कटिंग कर देंगे सेम तरीके से। और ये तनी के पीस है, इस तरीके से रेडी कर लिए हैं मैंने दो। तो अब एक बार मैं आपको सिलाई पर बताती हूँ किस तरीके से इन सबको अटैच करना है। तो देखिए इसको इस तरीके से तनी को रेडी कर लेते हैं। सेंटर में से फोल्ड करके फिर देखिए हाफ हाफ इंच फोल्ड करके फिर इसके ऊपर देखिए इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो इससे फिनिशिंग अच्छी आएगी आपके पर्स में, जब इस तरीके से पेस्टिंग पेपर चिपका लेते हैं तो। और इस तरीके से हमको जो है दो तनी बनाकर तैयार कर लेनी है। अब देखिए इनको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ से हाथ से प्रेस कर लेंगे और इस तरीके से सेंटर निकालेंगे। फिर सेंटर से दो इंच पे मार्क करेंगे इधर की तरफ और दो इंच इधर की तरफ मार्किंग करेंगे। यहाँ पर इस तरीके से कट लगा लेंगे और सेम तरीके से नीचे वाले पार्ट पर भी मार्किंग कर लेंगे। तो अब हमको यहाँ पर तनी अटैच करनी है, तो तनी को दो इंच से बाहर की साइड रखेंगे इस तरीके से। ये देखिए तनी को अटैच कर लेंगे दोनों तरफ। दूसरे पार्ट के ऊपर भी तनी अटैच हो गई है। अब दोनों पार्ट को सीधी साइड मिलाते हुए रखेंगे और दोनों तरफ इस तरीके से सिलाई लगाएंगे, एक सिलाई नीचे की तरफ लगाएंगे। तो मैं सिलाई लगा के भी आपको बताती हूँ कि कहाँ कहाँ सिलाई लगानी है। देखिए आधा इंच सिलाई मार्जिन में दबाना है हमको और इस तरफ से तीन तरफ से देखिए इस तरीके से हम इसके अंदर सिलाई लगा लेंगे।
अब इसके किनौर के ऊपर सिलाई लगाएंगे। सिलाई मार्जिन को दोनों को एक को अपोजिट साइड कर देंगे इस तरीके से, ये देखिए। और इस तरीके से हम जो इसके ऊपर सिलाई लगाकर इसको रेडी कर लेंगे यहाँ तक। अब देखिए अस्तर को हमको आ, किस तरीके से रेडी करना है। एक पॉकेट बनानी है तो साढ़े सोलह इंच लंबाई और साढ़े नौ इंच की चौड़ाई है इस कपड़े की। तो एक तरफ से इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से डबल फोल्ड करेंगे। सेंटर निकल गया है इसका इस तरीके से। अब इसको देखिए इस तरीके से रखेंगे हम इसके ऊपर, जहाँ से दो इंच की कटिंग है उसके ऊपर रखा है मैंने इसको। और इस तरीके से देखिए सील कर अटैच कर लेंगे। और एक सिलाई इसके सेंटर में लगा देंगे तो ये दो पार्ट हो जाएंगे पॉकेट के। अब देखिए क्या करेंगे, दूसरा पार्ट रखेंगे अस्तर का इसके ऊपर इस तरीके से और यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, एक यहाँ पर लगाएंगे और एक नीचे की तरफ लगाएंगे। और ये देखिए ये नीचे सिलाई इस तरीके से लगाएंगे और नीचे से फिर ओपन रखेंगे। तो मैं आपको सिलाई लगा के बता देती हूँ ताकि आपको आसानी रहे। ये सिलाई देखिए यहाँ तक लाएंगे और फिर हटा देंगे, ये सिलाई इधर से लाएंगे और फिर हटा देंगे, इस तरीके से सील लेंगे इसको। अब किनौर को कुछ इस तरीके से सील देंगे, जो हमने पहले सिलाई लगाई थी वैसे ही सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। अब जो नीचे से मैंने ओपन रखा है, अब देखिए उसका क्या यूज़ होने वाला है। ये देखिए यहाँ से ओपन है। अब ये सत्रह बाई छः इंच की एक पट्टी ली है मैंने, इसको डबल फोल्ड कर लेंगे और इसको बीच सेंटर से कट कर देंगे। अस्तर ले लिया है, चैन ले ली है। तो अब देखिए हमको क्या करना है, इसके ऊपर इस तरीके से हमको चैन को रखना है इस पट्टी के ऊपर और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे इसके ऊपर। ध्यान रहे सत्रह बाई छः इंच की थी ये पट्टी। आप स्लो करके वीडियो को रोक के आप मेजरमेंट जो है अच्छे से आप देख भी सकते हो, इंच टेप पे नज़र आ रहा है। आप देखिए अस्तर इसके ऊपर कुछ इस तरीके से अटैच करना है हमको। अब इसको सीधा करेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच कर देंगे यहाँ पर। दूसरी साइड भी सेम तरीके से देखिए अटैच करेंगे, इस पट्टी को इस तरफ रख के इस यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। अब देखिए अस्तर इसके ऊपर इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो इससे क्या होगा, फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी, अंदर बिल्कुल भी धागे नहीं निकलेंगे कपड़े के। देखिए इसको इस तरीके से सीधा करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे।
अब इसके अंदर रनर डाल देंगे। तो रनर डालेंगे तो देखिए इस तरीके से हम तार निकाल लेंगे इसका, चैन का। और फिर देखिए एक तरफ इस तरफ डालेंगे, दूसरी तरफ से डालेंगे, पीछे दोनों तार पकड़ने के लिए हाथ में आ जाते हैं और इजीली रनर डल जाता है। एक्स्ट्रा चैन उसको कट कर देंगे। अब देखिए दो पार्ट को इस तरीके से पकड़कर इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। अस्तर का, अस्तर की अस्तर के साथ में सिलाई हो जाएगी और मेन फैब्रिक की मेन फैब्रिक के साथ में सिलाई हो जाएगी इस तरीके से। अब इसको देखिए इस तरीके से हम सीधा कर लेंगे। अब देखिए कुछ इस तरीके से हम इसके ऊपर रख के इसको अटैच करना है हमें। ध्यान रहे अस्तर ऊपर की तरफ आया है इसमें। ये रेडी हो गया यहाँ तक सील कर। अब देखिए इसके ऊपर रख के हमको अस्तर भी अटैच कर लेना है इस तरीके से। अस्तर अटैच हो गया है। अब देखिए नीचे से जो ओपन था उसको इस तरीके से इस, उसमें से हम बैग को बाहर निकाल लेंगे। अब इस ओपन पार्ट को सील देंगे इस, कुछ इस तरीके से। अंदर की तरफ दबा देंगे, आधा इंच सिलाई मार्जिन है उसको। और अब देखिए इसके अंदर इस तरीके से डाल देंगे इसको। और अब देखिए इसको कुछ इस तरीके से कर देंगे अंदर की तरफ और यहाँ पर हम किलो किनौर की सिलाई लगा देंगे। तो गाइस बेकार पड़े ब्लाउज पीस से ये हमारा बहुत ही सुंदर सा हैंड पर्स बनकर तैयार हो जाता है। तो अपने बेकार पड़े ब्लाउज पीस को कुछ इस तरीके से आप यूज कर सकते हो। आप इसका फाइनल लुक देख सकते हो गाइज। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया में फिर से मैंने ब्लाउज का पीस लिया है कॉटन का। ये तो ब्लाउज का पीस है ग्रीन कलर का और ये अस्तर है और इस तरीके से बॉर्डर है देखिए इसके अंदर। और एक हमको फोम सीट चाहिएगी। तो फोम सीट को हमें क्या करना है देखिए इस तरीके से अंदर दबाना फोम सीट को, नीचे अस्तर रखेंगे, फिर इसमें इस तरीके से देखिए सिलाइयाँ लगा लेंगे। ये देखिए बीच में मैंने दबा रखी है फोम सीट, नीचे अस्तर है, ऊपर मेन फैब्रिक है। इसकी लंबाई है ग्यारह इंच की और चौड़ाई है दस इंच की। इसके ऊपर चैन को यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे उल्टी और देखिए सील कर अटैच कर लेंगे। अब इसको टॉप स्टिच कर देंगे और जो मैंने बीच में सिलाइयाँ लगा रखी है वो डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पर है। अब देखिए इसको इस तरीके से पलट कर इसके ऊपर फिर से सिलाई लगाएंगे। अब इसको इधर से ओपन कर लेंगे, फिर से इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। अब इसको पलट लेंगे, पलट कर यहाँ किनौर पर दो इंच पे मार्क करेंगे, एक इंच नीचे की तरफ मार्क करेंगे और यहाँ पर एक इंच नीचे की तरफ मार्क करेंगे, दो इंच इधर की तरफ मार्क कर, कर देंगे। अब एक तनी ली है मैंने, इस तनी की लंबाई है लगभग बावन इंच की। तनी को यहाँ पर रखेंगे इस तरीके से और यहाँ पर सिलाई से देखिए कुछ इस तरीके से अटैच कर लेंगे।
अब इसके अंदर रनर डाल देंगे। सेम प्रोसेस रहेगा रनर डालने का। अब इसको उल्टा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। और देखिए चैन को एक तरफ कर देंगे, सेंटर में नहीं करेंगे। और फिर देखिए इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे और तनी पूरी अंदर कर देंगे। दूसरी तरफ भी देखिए इस तरीके से सिलाई लगाएंगे, इसके ऊपर चैन एक तरफ कर देंगे, पूरी साइड में निकाल देंगे चैन को। और फिर देखिए इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो देखिए साइड में चैन आ गई है इसकी। अब हमको एक मैंने सेम साइज साइज की पाउच एक और बना रखी है, सेम तरीके से बनाई है, सिर्फ उस पर तनी नहीं लगाई है मैंने। अब क्या करना है, इस पाउच को इसके साथ में मिलाकर कुछ इस तरीके से देखिए हमें यहाँ से सील लेना है। यहाँ पर सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर। तो गाइज इस तरीके से ये हमारा प्यारा सा दो पॉकेट वाला साइड पर्स बनकर तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से आप अपने बेकार पड़े ब्लाउज पीस का यूज कर सकते हो गाइज। आप देख सकते हो इसका लुक कितना प्यारा आया है, कितना फिनिशिंग से बनकर तैयार हुआ है और झटपट से बनकर तैयार हो गया है। तो इस तरीके से देखिए आप इसके अंदर अलग-अलग पार्ट में अलग-अलग चीज़ें डाल सकते हो। बनाना बहुत ही आसान है गाइज, कोई भी इसको आसानी से बना लेगा। ये देखिए इस तरीके से साइड पर्स बनकर तैयार हो जाता है। आप इसको तन्नी ना लगा के इसको पाउच की तरह भी यूज कर सकते हो। तो गाइज बताना ये वाला आइडिया आपको कैसा लगा है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। नेक्स्ट आइडिया के लिए फिर से मैंने ब्लाउज का पीस लिया है। तो ये कॉटन की साड़ी के साथ आता है आता है वो वाला ब्लाउज है ये। तो लेस हटा देंगे, एक अस्तर लेंगे, एक फोम सीट लेंगे। और देखिए कुछ इस तरीके से मैंने दो सीट तैयार कर ली है गाइज। इसके अंदर मैंने राइस बैग डाला है और इस तरीके से सिलाइयाँ लगा दी है इसके ऊपर। देखिए बीच में राइस बैग है, इसमें फोम सीट भी आप डाल सकते हो। ये देखिए नीचे अस्तर है और यहाँ से चौड़ाई है चौदह इंच की और लंबाई है बीस इंच की। तो इस तरीके से देखिए हम यहाँ से फोल्ड करके दो इंच पे मार्क करेंगे, फिर कुछ इस तरीके से हम राउंड में मार्किंग करेंगे और फिर डेढ़ इंच पे मार्किंग करेंगे ऊपर से, फिर से डेढ़ इंच पे मार्किंग करेंगे और इधर से भी हम डेढ़ इंच पे मार्किंग करेंगे। तो ये बीच में एक बॉक्स बन जाता है, इस बॉक्स की कटिंग करके इसको निकाल देते हैं और इधर से देखिए इसको इस तरीके से कटिंग कर देंगे। दूसरे पार्ट को सेम तरीके से कटिंग कर लेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और देखिए सेम तरीके से कटिंग इजीली हो जाएगी। साइड में जो किनौर पे गोलाई है वो डेढ़ इंच की है गाइस। वीडियो को वापस आप देख सकते हो स्लो करके। अब देखिए एक ब्लैक कलर का कपड़ा लिया है मैंने और उसके ऊपर देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे यहाँ से और सिलाई से जो है यहाँ पर हम इसको अटैच कर लेंगे।
अब देखिए हमको यहाँ से जो है इसको कटिंग करना है, तो किनौर के ऊपर इस तरीके से नोच लगानी है। एक्स्ट्रा कपड़ा है तो उसको कट करके निकाल देना है। फिर इसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और बाहर की तरफ छोटी सी पाइपिंग निकालते हुए देखिए इसके ऊपर इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे। अगर आप चाहो तो पाइपिंग ना निकाल के भी इसको अंदर की साइड दबा के भी जो है सिलाई लगा सकते हो यहाँ पर। फिर अंदर की तरफ से सिलाई लगा देंगे फोल्ड करके, ऊपर से पाँच इंच पे मार्किंग करेंगे और इसको इसके ऊपर इस तरीके से रख लेंगे देखिए, और ये मार्क दूसरी तरफ आ जाता है इस तरीके से। इस मार्किंग को डार्क कर लेंगे। अब देखिए यहाँ से ये चौदह इंच है, तो हमें देखिए चौदह इंच की लंबाई से यहाँ से देखिए कट कर लेनी है एक तनी, चौड़ाई इसकी पाँच इंच की है, सॉरी तनी नहीं है ये, आ, एक हमने पट्टी तैयार कर रखी है ये। और बीच में से इसको इस तरीके से कटिंग कर लेंगे, इसके ऊपर चैन को उल्टा रख के जो है सील कर इसके ऊपर अटैच कर लेंगे। फिर इसको पलट कर इसको टॉप स्टिच कर देंगे ताकि अंदर से धागे ना निकले, जब हम रनर डालेंगे उसमें ना आए, फिनिशिंग अच्छी हो जाए। अब दूसरा पार्ट इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई से अटैच कर देंगे, टॉप स्टिच कर देंगे इसको भी। इसके अंदर रनर डाल देंगे। अब देखिए हमको इसको देखिए इस तरीके से रखना है यहाँ पर, और देखिए यहाँ पर हम सिलाई से इसको अटैच कर देंगे। अब दूसरे पार्ट पे इस तरीके से रखेंगे और इस तरीके से अटैच कर देंगे सिलाई के साथ में। अब देखिए यहाँ से मार्क इसको जो है मेजर करेंगे और यहाँ तक मेजर करेंगे इसका, तो ये चालीस इंच आया है मेरे मेजर से, तो हमको एक इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पर पाँच इंच की चौड़ी पट्टी लेंगे और फोर्टी वन इंच इकतालीस इंच की हम पट्टी लेंगे एक, और एक्स्ट्रा है मेरे ये तो कट करके इसको हटा देंगे। अब देखिए इस पट्टी को यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे और सीधी साइड दोनों की मिला रखी है नीचे की तरफ, और दूसरी तरफ भी देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे और सील देंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद देखिए इसको यहाँ पर हम सिलना शुरू करेंगे इसको इस तरीके से, और सिलाई में आधा इंच दबाएंगे। तो देखिए ये इजीली जो है सिल कर यहाँ तक तैयार हो जाता है गाइस।
अब हमको दूसरी तरफ भी इसको जो है सील लेना है। तो दोनों तरफ से सील गया है ये। अब हमको क्या करना है, इसको फिनिशिंग देनी है। तो देखिए पट्टी लगा देंगे एक इंच की चौड़ी और फिर इस पट्टी को इस तरीके से फोल्ड करके इसको ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो गाइस देखिए बहुत सुंदर सा मार्केट थैला बनकर तैयार हो जाता है बेकार पड़े ब्लाउज पीस से। आप इसका फाइनल लुक देख सकते हो। अब नेक्स्ट आइडिया के लिए फिर से एक ब्लाउज का पीस लिया है मैंने और एक मैंने राइस बैग कट करके इस तरीके से फैला लिया है। उसके ऊपर देखिए इसको इस तरीके से रखेंगे और सिलाई से अटैच कर देंगे। चार चार इंच की दूरी से हमने सिलाई लगानी है और इस तरीके से देखिए मैंने इसके ऊपर इसको रख लिया है। सीधी साइड जो है इसकी ऊपर की तरफ है और मैंने कपड़े की भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरे में सिलाइयाँ लगा ली हैं। ये देखिए आप देख सकते हो, यहाँ से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। अब देखिए मैंने एक चैन ली है, चैन को इसके नीचे रखेंगे, यहाँ पर इस तरीके से सीधी साइड ऊपर करेंगे चैन की और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ भी सेम तरीके से सिलाई लगा देंगे रख के, यहाँ पर सीधी साइड ऊपर करेंगे चैन की और इस तरीके से देखिए अटैच कर लेंगे यहाँ पर। तो गाइस देखिए मैंने डबल सिलाई लगा के दोनों तरफ जो है चैन को अटैच कर लिया है। अब देखिए इसको इस तरीके से पलट लेंगे और इसके अंदर हम रनर डाल लेंगे। तो रनर को देखिए इस तरफ से डालेंगे एक रनर तो हम, और इस तरीके से फिर से तार को बाहर निकालते हुए रनर डाल लेंगे यहाँ पर। तो इस तरफ से देखिए रनर मैंने डाल लिया है इसके अंदर, और अगर आप दो रनर डालना चाहते हो तो दूसरा रनर, रनर दूसरी तरफ से डाल लेंगे। अब जो है हम इसको उल्टा कर लेंगे, कुछ इस तरीके से उल्टा कर लेंगे इसको। उल्टा करने के बाद देखिए हमको क्या करना है, यहाँ पर चैन को कुछ इस तरीके से रखना है और यहाँ पर साढ़े छः इंच पे मार्क करना है चैन के सेंटर से। और फिर देखिए उसको यहाँ से इस तरीके से पकड़ लेंगे साढ़े छः इंच से और इस तरीके से सेट कर देंगे। साढ़े छः इंच है ये सेंटर तक, चैन के सेंटर तक, और साढ़े छः इंच ये हमारा इधर की तरफ है। तो हमको यहाँ पर सिलाई लगानी है इसके ऊपर। तो गाइज मैंने सिलाई लगा दी है। अब देखिए हमको क्या करना है, इसके किनारे के ऊपर मार्किंग करनी है। तो ये मार्किंग हमको यहाँ पर करनी है साढ़े पाँच इंच पर, और ये सिलाई छोड़ते, सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए साढ़े पाँच इंच हमको इधर की तरफ करना है। और इस मार्क को देखिए इस तरीके से बॉक्स बना देंगे और फिर इसको कट कर लेंगे। तो गाइज देखिए ये कटिंग हो जाता है। तो अब सेम तरीके से जो है हमें चारों कॉर्नर हमें कट कर लेने हैं इसके। तो गाइज सेम तरीके से हमने चारों कॉर्नर कट कर लिए। अब देखिए कॉर्नर को इस तरीके से पकड़ेंगे हम यहाँ से और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। सिलाई में आधा इंच दबाएंगे और कपड़ा अंदर आना चाहिए सिलाई में। और इस तरीके से जो है हम चारों कॉर्नर के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद देखिए हमको क्या करना है, यहाँ से आप चाहो तो फिनिशिंग कर सकते हो पाइपिंग से, और आप नहीं भी करोगे तो भी जो है इसमें से कोई धागे नहीं निकलने वाले हैं। तो चारों कॉर्नर इसके सील कर रेडी हो गए हैं। अब हमको चैन से इसे ओपन कर लेना है इस तरीके से, और किनार को अच्छे से बाहर निकालते हुए हम जो है इसको सीधा कर लेंगे।
तो गाइज़ चार मैंने आइडियाज़ बताए हैं आज की वीडियो में और चारों ही ब्लाउज पीस से बताए हैं गाइज़। तो आप भी इस तरीके से अपने ब्लाउज पीस का यूज कर सकते हो और बना सकते हो अलग अलग साइज़ के अलग अलग डिज़ाइन के बैग। तो गाइज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कौन सा डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगा है। तो गाइज़ इस तरीके से देखिए साइड में से जो हमने कट कपड़ा कट करके निकाला था उसको इस तरीके से सीधा कर लेंगे और इसको डबल फोल्ड करके जो है हम जो है जो इसको रेडी कर लेंगे। कुछ इस तरीके से सिलाई लगाएंगे इसके ऊपर फोल्ड करके, तो दो स्ट्रिप तैयार हो जाएंगी ये हमारे पास। इस तरीके से सिलाइयाँ लगा लेंगे इसके ऊपर। तो सिलाई लगाने के बाद देखिए मैं दिखाती हूँ, हमको लंबाई इसकी चाहिए साढ़े छः इंच की। और अब देखिए इसको इस तरीके से ओपन करेंगे यहाँ से और ऊपर से चार इंच नीचे की तरफ और बीच सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए इस तरीके से जो है हमको अटैच करना, आधा इंच अंदर की तरफ दबा देंगे सिलाई में और इस तरीके से जो है इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो गाइस दोनों तरफ इस तरीके से तनी लगा लेंगे और इसके अंदर आपके आ जाएंगे पच्चीस से तीस जोड़ी कपड़े आसानी से। ये देखिए ये इसका फाइनल लुक है गाइस। मैं उम्मीद करती हूँ ये वाला आइडिया भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। तो गाइज इस तरीके से आप इसको ओपन कर सकते हो, आप देख सकते हो इसके अंदर कितने सारे कपड़े मैंने रख दिए हैं। और इसका फाइनल लुक भी मैं आपको मेज़र करके ज़रूर बताऊंगी कि बनने के बाद इसका फाइनल लुक कितना है, कितना साइज़ बनकर तैयार हुआ है, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि एक ब्लाउज पीस से हमें जो है कितनी बड़ी साइज़ का बैग बनकर हमारा तैयार होगा। तो यहाँ से है ये साढ़े सत्रह इंच और यहाँ से है साढ़े दस इंच और इधर से है ये साढ़े बारह इंच। तो इस तरीके से काफ़ी अच्छी साइज़ का बनकर तैयार होता है ये वाला बैग हमारा। तो गाइज़ बताना कौन सा आइडिया आपको ज़्यादा बेस्ट लगा है। मैं उम्मीद करती हूँ सभी आइडियाज़ आपको ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। बाय।